हलो आज टो आजकी इस वीडियो में मैं आया हूँ दुनिया का सबसे बड़ा मॉल देखने जो दुबई मॉल के नाम से जाना जाता है इस मॉल के अंदर आपको दुनिया के सब ब्रैंड के शॉप मिल जाएगे इस मॉल के अंदर आइस स्केटिंग की एक्टिविटी होती है जो काफी शांदार थी ये दुबे मॉल का एक बहतरिंग अट्रेक्शन था जहाँ पर इन्होंने एक आटिफिशल फाउंटेन बनाया है और इस फाउंटेन का व्यू बहुत ही शांदार है और हर कोई इसके साथ अपनी फोटो निकाल रहा था इसके बाद मैंने देखा था दुनिया का सबसे बड़ा अंडर वर्टर एक्वेरियम जो बहुत ही शांदार था और काफी सारे अमेजिंग फीश मैंने वहाँ पे देखे थे या आप भार से फ्री में देख सकते हो बगर आपको अंदर से टनल में से जाना है तो आपको एक सो पचास दिराम यानि तकरीबन त्री थाजन फाइंड़ रुपीज पे करने पड़ते हैं इसके बाद मैंने एक डानसार का स्कल देखा पता नहीं यह रियल था या फेक बट मैंने इसके साथ कुछ फोटोस भी किछवाये थे आप यकीन नहीं करोगे मगर आपको दुबै मॉल पूरा प्रॉपर घुमना है तो आपको तकरीबन दो से तीन दिन लग सकते हैं आपको दुनिया के सब बड़े ब्रांड एक ही रूफ के अंदर मिल जाएंगे और आप वहाँ पे शॉपिंग भी कर सकते हो दुबै मॉल के बिल्कुल बाजू में दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग बुर्ष कलीफा है तो मैंने कुछ पिच्चर्स बुर्ष कलीफा के साथ भी किछवाये थे उसके बाद मैंने एक बहतरिन फांटन शो देखा था जो काफी शांदर था अब दुनिया का सबसे बड़ा टेली वीजन भी इसी मॉल के अंदर है जो आप देख सकते हो एवरी 30 मिनिट्स में यहाँ पे फॉंटेन शो होते है और काफी बीडिया पे रहती है तो मैंने और एक फॉंटेन शो यहाँ पर देखा था है बड़ा में ए birाड बीडिया पो कर दो कर दो कर दो कर दो लो साबने के उन्या कोश रिख भामा रहें झाल आदी को कि जो में झाल आदी कि उन्या को अ की जए वरा है व झाल इटभर रवने के इसंथ भार हADE मैंने मौल के अंदर काफी सारे स्टोर में विजिट किया था बट मैंने वहाँ पर कुछ पर्चेस नहीं किया था मैंने सिर्फ वहाँ पर विंडो शॉपिंग की थी दुबै मौल का एंबियंस बहुत ही शांदार था और दुबै मौल इतना बड़ा है कि इसमें एक शहर बच सकता है तो अगर आप दुबै जा रहे हो तो दुबै मौल जरूर विजिट करिए वहाँ पर आप एक फांटेन शो होता है वह आप अटेंड करिए बहुत बहुत शुक्रिया ये वीडियो देखने के लिए अगर बच्ट व Joint झाल झाल झाल